पहाड़ों पर लगातार हो रही बर्फबारी से दिल्ली समेत पूरा उत्तर भारत ठंड की चपेट में आ चुका है। पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से बुधवार से दिल्ली के मौसम में थोड़ा बदलाव होगा। मौसम विभाग के अनुसार बुधवार को आकाश में बादल छाए रहेंगे। सुबह में हल्का कोहरा भी बना हुआ है। अधिकतम तापमान 23 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 5 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। दिल्ली मंगलवार को भी शीतलहर की चपेट में रही। इसी वजह से न्यूनतम तापमान तीन दशमलव सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य से 4 डिग्री सेल्सियस कम है। इस वजह से सुबह में ठिठुरन महसूस की गई। ऐसे में आपको बता दें, स्काईमेट वेदर के मौसम विज्ञानी महेश पलावत ने कहा है कि अब अगले 8 दिन पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो रहेगा। इस दौरान आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। इस वजह से तापमान में 3 से 4 डिग्री बढ़ोतरी होगी। 26 और 27 दिसंबर को न्यूनतम तापमान 9 से 10 डिग्री सेल्सियस पहुंच सकता है। 27 से 29 दिसंबर के बीच दिल्ली के कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हो सकती है। इसके बाद पश्चिम विक्षोभ का असर खत्म होगा और कोहरा शुरू हो सकता है। Uttarakhand में भी कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मैदानों में शीतलहर और पहाड़ों में पाले की वजह से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। हालांकि दिन में चटक धूप निकलने से राहत जरूर यहां पर मिलती लग, लगातार लोगों को नजर आती है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि मौसम विभाग ने क्रिसमस तक प्रदेश के पर्वतीय क्षेत्रों में ऊंचाई वाले स्थानों में कहीं-कहीं बर्फबारी और बारिश की आशंका भी जता-, जताई है, जबकि मैदानों में शीतलहर का सिलसिला इसी तरह से जारी रहेगा। तो शीतलहर की चपेट में इस समय पूरा उत्तर भारत है और दिल्ली का मौसम आज से बदल सकता है।